एक बात आपको कहना चाता हूँ आप डिवेट प्राइए अक्टर और डिरेक्टर मुकेश ट्यागी जी मुकेश ट्यागी जी डिवेट परे कुरिका के साथ और कुरिकार मुकेश ट्यागी दो रोकराप और एक इस वक्त मेरा पहला सवाल पुरी का आप से नहीं है मोकेश ट्यागीय से, जिन्होंने अब तक कुछ बोला नहीं है मोकेश ट्यागी जी, ये लोग मुझे लगता है हिपो किरिट है, मैंने कह दिया है कि ये बात ऐसा है कि हिंडूों से इनकी दिकत है, कर अगर आईसिस कुछ करता है, तो क्या हम कहते है कि मुसल्मानों ने किया क्या हम कहते हैं कि इसलाम ने किया हम तो कहते हैं कि आतंकवादियों ने किया मगर ये सिंपल सी लॉजिक जो है कि हम कहते हैं आईसिस ने किया तो आतंकवादियों ने किया मगर अगर एक दो गुन्डे मवालियों ने या हत्यारों ने कुछ एक कर दिया तो ये कुनिका जैसे लोग बाहर निकल के आते हैं भारत बर्च बर्बाद हो गया मोजी ने भारत को लिंचिस्तान बना दिया चंद्रयान के बारे में छोड़िये बात की दिये लिंचिस्तान के बारे में पड़ना सेंग जिनों ने मंदा बैने जी ने जब एक बिलकुल एक युवक को जब एरेस्ट कर दिया मंदा बैने जी एक मीम के लिए तब एक बात नहीं बोलिया पड़ना सेंगे इसके बारे में सवाल नहीं उठाएंगे कुणिका ये भी ने पुछेंगे कि कॉंगरेस सरकार ने पेलू कार को चार्đचीट कर दिया मगर उस पर कुणिका कुछ ने कहेंगी क्यूकि इनकी जो ट्रोल ब्रिइड है इंटरनेट में मुकेश जी इनकी जो ट्रोल ब्रिइड है इनको इनको इANS्स्रक्शन आते है करते हैं मगर ये कभी बात नहीं करते कि जब मॉब लिंचिंग पर प्रोटेस्ट हुए ते सूरत में और जब पुलीज कर्मियों पर अटेक बाइख की थी उन्होंने सूरत में परच जुलाई को कुछ नहीं कहा था क्यूंकि उनको लगा उनको लगा कि इस डिकाजी में और आपको हिंदुों से दिक्क्त है आप बोल दीजे मुकेश जी और नब जी मेरी बात सुनिए किसी से इंस्ट्रक्शन में लेती कोई पॉलिटिकल लीडर से मैं लेती दूसरे लोग लेते होंगे दूसरे लोग का अजेंडा होगा मुकेश प्लीजे मैं ये कह रहा हूं कि ये जो खत लिखा गया है ये बहुत शरमनाग खत है इसके पीछे पूरी देश को विखतन करने की एक लंबी साजी दिखाई दे रही है ये लोग दोहरे माधदन कहां पर गए जब ओवेसी के भाई ने कहा था था पंदे मिनिट के लिए हैदरावाद से पुलिस अटा दीजे हमोदी जी का क्या हाल करेंगे ये लोग कहां गए थे जब रोहेंगे आज नहीं हाँ पर जो आमर्ज योती को अंडर किया था ये लोग कहां कहते हैं जब पाकिस्तान में टेंपिल तोड़े जा रहे हमाँ की हिंदू की लड़कियों को उठा करके उनके साथ निकाल रेप किया जा रहा है ये लोग कहां पर थे जब मदू बड़ डाल करके हिंदू सरकाल इलीज हुई इन्होंने कोई सपोर्ट उसको नहीं दिखाया ये लोग कहां पर थे कि जब देश के अंदर कश्मीर में कश्मीरी पंडित को निकाला जा रहा था इनकी आवाज कहां उठी थी ये लोग कहां थे जब 1984 में पंजाब के राइट्स हुए तो इन्होंने कोई भी प्रोटेस नहीं किया ये लोग बंगाल के अंदर हिंदों को माला जा रहा है वहाँ पर मूर्ती बखंडित की जा रही है वहाँ पर कोई आवाज नी निकाल रही तो ये जो एक साजिश है अब इसमें बिना एक सेंज जो है जो की कर्विक्ट है सुप्रीम कोर्ट से उनको उनको उन पर ट्रीजन और देश दुरों का मुकदमा चल रहा है उनका आर्बन नकसल से कनेक्शन है वो भी उन्होंने साइन किये हुए इस चिट्टी पर देर इस है वेपनाइजेशन अवी स्लोगन आप आप अज के और आप चल रहा है अगर लागए ममे माजिश त्यागी शेती है चाहिए ऐसे प्रिछ और पॉप पार देडिए भांज के आपन देगा है मुकेश जी नहीं पिर दो रिख दो प्रफिए जाय जा रिर्फ यू झाल प्रफिए एक भी उनिट्रफिश्ट इनिट्सट्रा अप्राइब आप जबुट्ट था जिए यू लोग कहते हैं वो लोग कहते हैं पहले ऐसा हुआ था तो आप आप चाहते हैं हिंदू श्मकार número Seven कि तरह कर दें तो यए वह ही तरह में करहीं कर है चैसरिर काने का और मिदय की आप विडियो ने के अवर पहलू का अप्छान को मारे गया जब पहलू खान को अटक किया गया तब आप वीडियो देखें आज भी आप इंटरेट पराइब करें दाइब करें तक वह लिए जिसमें वह देख रहा है आप पर आप अरे पर्षु तो एक बच्छे को बोल रहे आपको शायद पता होना चाहिए और क्यूंकि आपको पता नहीं है इस दिये आपको मुझे ज्यानवर्दन आपका करना पड़ेगा कि बात पर ही सुड़िये अंत में यही कहूँगा कुनिका जी आपको आपको कहूँगा अबदुलरजाग को कहूँगा धरमीब चौदरी को कहूँगा खुलकर कहूँगा और मुझे कोई नहीं रूख पायेगा मैं कहूँगा कि जैशुराम भागवान के प्रती समर्पन है ये युद्गा नारा नही पड़ीतiej हैं कि समझ लिजिए फिरुद्रलद TV को समझने की कोशिश किजी इ EST किमा kicking ननीकिर जैश चीगाम भगवान के प्रति हमारा पाइडाय यूद्हक Staat कभी हिंदुों के खिलाफ शर्यंत्रबंग कीजिए और आगे चलते हुए फुल्वामा हमले के 160 दिन बाद पाकिस्तान ने खबूल किया